हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपने देखा होगा काफ़ी सारे चेंजेस आपके बॉडी में आते हैं, चाहे फिजिकल हो, मेंटल हो या फिर इमोशनल चेंजेस हो। तो इन्हीं चेंजेस में से एक होता है mood swings होना। प्रेग्नेंसी के ट्राइमेस्टर में चाहे वो फर्स्ट हो, सेकंड हो या फिर थर्ड हो, कई लेडीज़ को ये mood swings की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि mood swings क्या होता है और ये प्रेग्नेंसी में आपको कब होता है, कैसे होता है और अगर आपको ये प्रॉब्लम हो रही है mood swings की तो इससे बचने के लिए आप क्या कर सकती है, इसके उपाय भी हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको हेल्पफुल लगती है, थोड़ी भी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले जानेंगे दोस्तों mood swings क्या होते हैं। दोस्तों प्रेग्नेंसी के दौरान कई लेडीज़ को mood swings की प्रॉब्लम होती है और mood swings जब होता है ना तब महिला को क्या होता है, उनकी जो भावनाएं इमोशंस होते हैं उसको कंट्रोल करने में उनको काफ़ी दिक्कत होती है, या फिर जो प्रेग्नेंट महिला है उनको अचानक से घबराहट महसूस होने लगती है, या फिर उनको ज़रा ज़रा सी बात पर रोना आ जाता है। जैसे कि कुछ देर के लिए वो खुश हो जाती है और अचानक से उनका मूड बदल जाता है, गुस्सा करने लगती है, चिड़चिड़ापन उन्हें महसूस होता है, ऐसी दिक्कतें उन्हें महसूस होती है। अपने होने वाले बच्चे की हेल्थ को लेकर भी वो काफ़ी ज़्यादा परेशान रहती है, तो इसी को ही mood swings कहा जाता है। अब जानेंगे दोस्तों कि प्रेग्नेंसी टाइम में mood swings कब होते हैं। प्रेग्नेंसी टाइम में गर्भवती महिला के शरीर में काफ़ी सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं। एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग गर्भवती महिला को mood swings पूरी प्रेग्नेंसी में ही बना रहता है, लेकिन ज़्यादातर जो प्रेग्नेंसी के पहले तीन महीने होते हैं यानी एक से तीन महीने और लास्ट का जो ट्राइमेस्टर होता है यानी छः से नौ महीने तक गर्भवती महिला को mood swings की प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है। अब हम जानेंगे कि प्रेग्नेंसी टाइम में mood swings क्यों होते हैं। प्रेग्नेंसी टाइम में गर्भवती महिला का शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य का भी अच्छा होना बहुत ही ज़रूरी है। प्रेग्नेंसी टाइम में प्रेग्नेंट लेडी का जो मूड होता है वो ये सोचकर तो अच्छा हो जाता है कि अब वो माँ बनने वाली है, उनके पास एक जल्दी नन्हा मेहमान आने वाला है, उनका बेबी जल्द ही उनके हाथों में आने वाला है। और वही प्रेग्नेंसी में काफ़ी सारे बदलाव के कारण उनको कई समस्या का सामना भी करना पड़ता है और साथ में वो बच्चे के बारे में सोच सोच कर भी परेशान होती है। तो mood swings के जो स्पेशली कारण होते हैं वो ये होते हैं कि कभी-कभी उनके मेटाबॉलिज्म में बदलाव आ सकता है, या फिर प्रेग्नेंट लेडी को कोई स्ट्रेस है, परेशानी है, या फिर कभी-कभी गर्भवती महिला को बहुत ज़्यादा थकान महसूस होती है, उसकी वजह से भी उनको ये mood swings की दिक्कत हो सकती है, या फिर वो अपने बच्चे के बारे में काफ़ी कुछ ज़्यादा ही सोच लेती है कि उनका बच्चा कैसा होगा, हेल्दी है या नहीं, या फिर उसको कोई दिक्कत तो नहीं आएगी, डिलीवरी कैसे होगी, उसकी वजह से भी उनको mood swings की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा ये भी कारण होता है कि गर्भवती महिला के शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन जो होता है उसमें बदलाव आते हैं, जिसकी वजह से भी उनको mood swings की प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए दोस्तों, प्रेग्नेंसी के दौरान mood swings होना ये नॉर्मल बात है, इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन अगर फिर भी आपको mood swings हो रहे हैं तो इससे बचने के लिए आप क्या उपाय कर सकती है वो भी हम जान लेंगे। आपको इस टाइम पर भरपूर नींद लेनी है, खुश रहना है, स्ट्रेस फ्री रहना है।
जितना हो सके उतना अपने पार्टनर के साथ टाइम स्पेंड करें। आप पार्क में टहलने के लिए भी जा सकती हैं, लेकिन टहलते वक्त आपको अपना पूरा ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको अल्कोहल या फिर स्मोकिंग का सेवन नहीं करना है।
आपको प्रेग्नेंसी
प्रेग्नेंसी में जो प्रॉब्लम हो रही है या फिर कोई भी दिक्कत हो रही है, अपनी जो चीज़ें, अपनी बातें हैं या अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, आपको ये mood swings की दिक्कत कम होगी। और साथ ही आप रेगुलरली वॉक करें, मेडिटेशन करें, योगा करें और अपने डॉक्टर की एडवाइस लेकर डॉक्टर से पूछकर हल्की हल्की एक्सरसाइजेस भी आप कर सकती हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है और आप अपना टेंशन, जो परेशानी है वो किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, तो आप एक काम करें, एक डायरी ले, पेन ले और उस डायरी में लिखे। इस चीज़ से भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने mood swings को कम करने के लिए। इसके अलावा जो लेडीज़ माँ बन चुकी हैं, जिनकी प्रेगनेंसी हो चुकी है, तो उससे आप अपनी जो एडवाइस ले, उनका जो एक्सपीरियंस है वो, और आप अपनी बातें, अपना एक्सपीरियंस भी उनके साथ शेयर करें, इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
पूछ।
तो इन सभी चीज़ों को करने की वजह से आपको mood swings की जो दिक्कत हो रही है वो कम होगी और आप इन mood swings की प्रॉब्लम से जल्दी बाहर आ पाएगी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो SCRIBE ज़रूर करें। तो दोस्तों मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.